Hello friends, welcome to gardening with Hitesh. आज मैं आपसे कुछ succulent plants शेयर करने वाला हूँ, जो कि hanging baskets के लिए परफेक्ट प्लांट है और बहुत ही ज़्यादा hardy प्लांट है। तेज़ गर्मी में भी आराम से चलते रहते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं baby sunrose. Baby sunrose summers का एक बेहतरीन succulent प्लांट है और इसके साथ साथ इसमें जो है पिंक या रेड कलर के छोटे छोटे फ्लावर्स भी निकलते हैं। और ये एक सन लविंग प्लांट है। तेज़ धूप में इसमें फूल निकलेंगे और लीव्स भी इसके अच्छे ग्रो होंगे अगर आप इसे फुल डे की सनलाइट में रखेंगे। शेड में रखने पे ये थोड़ा लैगी सा हो जाता है और फ्लावर भी इसमें एक दो ही निकलते हैं और कटिंग से बहुत ही ईजीली ये ग्रो हो जाता है। और इसकी मेरे पास एक वेरीगेटेड भी है वैरायटी, ये देखिए, ये मुझे छोटी सी कटिंग मिली थी कहीं से, तो अभी ये चल पड़ी है अच्छे से। तो ये तो मेरी शेड में ही है। इसमें फूल भी ना आए वैसे ये खूबसूरत लगती है क्योंकि इसके जो लीव्स हैं ना उसके एजिस पे बॉर्डर पे जो है वाइट कलर है, तो फूलों के बिना ये खूबसूरत लगती है ये वाली वैरायटी। और नेक्स्ट है हमारे पास ये sedum, lemon coral sedum, sedum grass. इसकी मेरे पास काफ़ी वैरायटीज़ है मेरे गार्डन में सीडम्स की। ये भी सेमी शेड में, फुल सनलाइट में भी चल जाता है और शेड में थोड़े से लीव्स का गैप बढ़ जाता है, थोड़ा लैगी हो जाता है। ये देखिए छोटे छोटे कप्स में मैंने काफ़ी जगह पे अलग अलग वैरायटी sedum की लगाई हुई हैं। और जितने भी मैं आपको succulent प्लांट्स दिखा रहा हूँ ना, वो सेमी शेड में फुल सनलाइट में चलने वाले हैं। ये नहीं कि सकुलेंट है तो उन्हें आपको जो है कंप्लीट शेड में ठंडी जगह में रखना है। बेसिकली मैं आपसे hardy succulent plants शेयर कर रहा हूँ, जिन्हें आप hanging basket में या नॉर्मल पॉट्स में भी लगा सकते हो। ये ग्रीन वाली sedum है, ये भी अच्छी चल रही है। और ये एक sedum लिनोफाइलम है, ये देखिए कैसे भरी हुई है पूरी छोटी सी वेस्ट बॉटल में मैंने इसे लगाया है। ये मेरे गार्डन में बहुत फैलती है, ये जहाँ भी इसका लीव गिरता है ना वहीं से इसका जो है प्रोपोगेशन स्टार्ट हो जाता है। बहुत ही इजी टू ग्रो प्लांट है। सेमी शेड में, शेड में और धूप में ये फुल सनलाइट में चल जाता है। फुल सनलाइट में देखिए इसके लीव्स थोड़े थिक हो जाते हैं और भरा भरा काफ़ी अच्छा लगता है। और ये भी sedum की वैरायटी है, sedum स्टोन क्रॉप। ये मैंने शेड में भी रखा हुआ है। शेड में थोड़ा ये ग्रीन सा कलर ले लेता है और थोड़ा लैगी सा हो जाता है, लेकिन धूप में देखिए यहाँ पे इसे हाफ डे की सनलाइट मिलती है। तो देखिए लीव्स भी लेमन कलर के हैं और पास पास हैं और काफ़ी एक घना सा लुक आ रहा है। इसे भी आप hanging basket में लगा सकते हो, बहुत ही ईजीली ये आराम से चलता रहता है। और नेक्स्ट है हमारे पास ये Kalanchoe की वैरायटी। इसकी मेरे पास दो वैरायटीज़ हैं।
ये जो वैरायटी आप देख रहे हो इसमें थोड़ा ग्रीन कलर ज़्यादा होता है और इसके जो लीव्स होते हैं ना उसमें कट भी नहीं होता है। केयर दोनों के सेम है, दोनों ही hardy हैं और इसमें भी एरियल रूट्स निकलती हैं। ये देखिए ये दूसरी वाली है, कलर इसका भी ऑलमोस्ट सेम है, लेकिन इसके जो लीव्स हैं ना थोड़े लीव्स में इसके कट है। और ये भी hanging basket में आप ग्रो कर सकते हो, नॉर्मल पॉट में भी, और काफ़ी hardy है, इजी टू ग्रो प्लांट है। नेक्स्ट हमारे पास ट्रेडस्केंटिया सिलामोंटाना, ये भी एक बहुत ही hardy rough tough succulent plant है और इसमें जो है summers का बेसिकली ये प्लांट है। और ये जो है इसमें छोटे छोटे ना पिंक से ऐसे purple heart में फूल निकलते हैं, वैसे इसमें फूल निकलते हैं। और जितने भी प्लांट्स मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ना hardy succulent, ये मोस्टली जो प्लांट है ना समर ग्रोइंग ग्रोइंग प्लांट है, विंटर में थोड़े ये डोरमेंसी में चले जाते हैं। और पोर्चुलाका, पर्सलेन, मोस रोज़ ये भी सकुलेंट में आते हैं। और इसके साथ साथ जो है सकुलेंट प्लांट होने के साथ साथ ये जो है फ्लावरिंग प्लांट भी है। देखिए ढेर सारे रंगों में आते हैं और पत्तियां भी खूबसूरत होती हैं, सकुलेंट होता है ये, और फूल भी इनमें निकलते हैं खूबसूरत। नेक्स्ट जो टॉप hanging basket का hardy प्लांट है वो है जेड प्लांट या पोर्टुलाका या आफ्रा या मिनी जेड। ये मेरे गार्डन में बहुत ही अच्छे से चलता है, जगह जगह मैं इसकी कटिंग्स लगाता रहता हूँ, छोटे कप्स में, वेस्ट बॉटल्स में कट करके। ये देखिए जगह जगह मैंने इसे लगाया हुआ है। इसकी मेरे पास दो वैरायटी है, एक और वैरायटी है ओवल शेप वाली, वो भी काफ़ी खूबसूरत होती है। ये देखिए ये भी मैंने एक वेस्ट में लगाया हुआ है शैलो कंटेनर में, तो काफ़ी अच्छा लुक ये आ गया है। फुल सनलाइट में चलने वाला सकुलेंट है ये। और ये है हमारा chain plant या बास्केट प्लांट। इसके लीव्स भी बहुत ही थिक होती हैं, सकुलेंट प्लांट है। और इसमें जैसे ये साइड से इसके रनर्स निकलते हैं तो ये काफ़ी भर जाता है, बहुत ही जल्दी भरता है और काफ़ी थिक होती हैं इसके लीव्स, पानी एकदम भरा होता है। और इसे ऑक्टोपस प्लांट भी कहते हैं क्योंकि इसके साइड से जैसे ऑक्टोपस की होती है ना टांगें, वैसे इसके रनर्स निकलते हैं और देखने में hanging basket में लगा हुआ काफ़ी खूबसूरत लगता है। और ये हमारा सब गार्डनर्स का फेवरेट turtle vine और इजी टू ग्रो प्लांट, ये भी एक सकुलेंट प्लांट है। इसके जो लीव्स में है ना पानी स्टोर होता है, कभी आप देखोगे तो इसके लीव तोड़ के आपको पता लगेगा कि इसके लीव्स में काफ़ी पानी स्टोर होता है। और नेक्स्ट है हमारा सकुलेंट प्लांट purple heart. ये कलरफुल लुक भी देता है आपके गार्डन में और उसके साथ साथ इसमें फूल भी आते हैं। और ये भी सकुलेंट प्लांट है, कटिंग से बहुत ही आसानी से चल जाता है और वेस्ट hanging basket में आप इसे लगा सकते हो, तो पॉट में भी आप लगा सकते हो।
Full sunlight, semi shade, shade में हर जगह बिना किसी कोई ख़ास केयर के आराम से चलता रहता है। और नेक्स्ट है हमारे पास टैंगल्ड हार्ट। ये विंटर में बिल्कुल ख़त्म हो चुका था, लेकिन अभी ये थोड़ा थोड़ा ग्रो होने लग गया। अच्छा, इसकी मैंने पिंचिंग कर दी थी तो अब ये काफ़ी फैलने लग गया है। ये भी एक बहुत ही hardy rough tough succulent plant है summers का, और hanging plants है। ये भी सेमी शेड, शेड में और जो है फुल सनलाइट में आराम से चलता रहता है बिना किसी केयर के। पानी इसे भी जो है कम चाहिए। सकुलेंट प्लांट्स हैं तो मोस्टली सभी succulents को पानी कम ही चाहिए। और नेक्स्ट है हमारा string of banana. ये मुझे छोटी सी कटिंग मिली थी कहीं से लास्ट विंटर्स में। तो अब देखिए आप कितना पोट भर चुका है और काफ़ी जगह मैंने इसे लगाया हुआ है, छोटे-छोटे कप्स में, हैंगिंग्स में, हुक पोट में भी लगाया है। ये मैंने शेड में रखा है और इसे मैंने फुल सनलाइट में भी रखा है। वहाँ पे भी बहुत ही आसानी से ये चल रहा है, कोई फ़र्क नहीं है। और यहाँ पे भी इसे मॉर्निंग की एक दो घंटे की धूप मिलती है और इवनिंग की भी थोड़ी मिल जाती है, तो यहाँ पे भी ये अच्छे से ग्रो हो रहा है। और ये देखिए एक हुक प्लांट, प्लांटर है, इसमें भी ये काफ़ी जल्दी जो है भर गया है। मैं एक्चुअली ना इनकी कटिंग लगाता रहता हूँ तो थोड़ा इन्हें मैं लटकने नहीं दे रहा हूँ नीचे को। और नेक्स्ट हमारे पास ये ruby necklace, इसकी जो स्टेम्स होती हैं पर्पल होती हैं और लीव्स इसकी ग्रीन होती हैं। छोटे-छोटे येलो कलर के इसमें फ्लावर्स भी आते हैं और पोट में, हैंगिंग प्लांटर में, वेस्ट में आप इसे लगा सकते हो। बहुत ही इजी टू ग्रो है प्लांट ये। मेरे गार्डन में ये जगह जगह इसकी कटिंग गिरती है तो अपने आप ग्रो होता रहता है। तो ये सारे प्लांट्स थे सकुलेंट, जो hanging succulents है और hardy प्लांट्स हैं। अगर आप बिगनर हैं या सकुलेंट लवर हैं तो इन प्लांट्स को आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें। बिना किसी खास केयर के, बिना किसी शिकायत के आराम से चलते रहेंगे। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब।